तेईस जनवरी 2024 ऐसा पावन पवित्र दिन जिसका हर सनातनी व्यक्ति हमेशा से इंतजार कर रहा था। आप सभी को आवश्यक रूप से इस दिन राम ज्योति घर में जलानी है ताकि आप सभी अयोध्या में पूजा का पूर्ण फल प्राप्त कर सके। इस दिन हमारे रामलला अपने स्थान पर विराजमान होंगे और भक्तों के सदा सर्वदा कल्याण करेंगे। आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएं। आप सभी जानते होंगे प्रधानमंत्री जी ने हमारे हमें यह आह्वान किया है, हर एक व्यक्ति से यह कहा है कि इस दिन हमें अपने घर में राम ज्योति जलानी है। इसका क्या विधान है और कैसे हमें इस दिन नियमों का कुछ सरल से पालन करना है, घर पे सरल सी राम जी की पूजा करनी है, वीडियो में यही जानेंगे। संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए अंत तक वीडियो में बने रहिए। सबसे पहले आप सरल से तरीके से अगर रामचंद्र जी की आपके पास जो राम दरबार की प्रतिमा फोटो है या किसी भी स्वरूप में रामचंद्र जी का चित्र है, अगर वह आप नया खरीद कर लाना चाहते हैं तो वह लेकर जो है विराजमान कर लीजिए, नहीं तो जिस स्वरूप में है उस स्वरूप में ही कोई प्रतिमा, फोटो, कोई चित्र या किसी भी स्वरूप में प्रभु का जो है चित्रण है तो उसे आप सभी विराजमान कर लीजिए। आप सभी जैसा जानते होंगे प्रभु को पीले पीताम्बर रंग बहुत प्रिय हैं, तो उन्हीं का आप सभी चुनाव करें और उनके लिए जहाँ पर भी आप विराजमान कर रहे हैं आसन बिछा लें। आसन बिछाने के बाद आप सभी को बहुत सुंदर तरीके से चाहे तो वहाँ पर सजावट कर लें, रंगोली बना ले। जैसा कि इस दिन कहा है कि आप सभी को सुंदर तरीके से दिवाली का भाव करना है, दिवाली के दिन के स्वरूप में मनाना है। अपने घर के दरवाजे पर भी रंगोली आप बना सकते हैं। आप सभी जो है जहाँ पर भी पूजा करें वहाँ पर भी रंगोली बनाने का प्रयत्न करें। उसके बाद भगवान जी को प्रणाम करें और जो है पूजन करने का विधान ले। सबसे पहले आप सभी जो आपको निमंत्रण पत्र मिला है, पीले चावल मिले हैं, उनका भी आप पूजा में प्रयोग कर सकते हैं। नहीं तो अगले वीडियो में आपको ज़रूर से बताऊंगी कि आप कैसे उन पूजा विधान को, उन चावलों का क्या करें। तो वीडियो में आप बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। अब आप सभी अखंड दीप लगाना चाहते हैं जो पूरी रात्रि पूरा दिन भर जलता रहे, तो वह आप प्रयोग में ले सकते हैं। भले ही वह मिट्टी का हो या तांबे का हो या कोई कटोरी, जैसा भी आपके पास दीपक हो आप उस स्वरूप में ले सकते हैं। साथ ही किसी भी पूजा पाठ में आप सभी जानते होंगे गणेश जी महाराज भी विराजमान करने आवश्यक होते हैं, प्रथम पूजनीय है, तो उन्हें विराजमान कर लीजिए। उसके बाद जो है आप जहाँ पर भी दीप प्रज्वलित करें, इसका एक नियम है, विधान है, अंत तक सुने, समझे और बने रहिए। जहाँ पर भी आप सभी पूजन करेंगे वहाँ पर सबसे पहले गणेश जी महाराज की प्रतिमा होगी, उस पर रोली चंदन मोली अक्षत समर्पित करेंगे। किसी भी पूजा में गणेश जी को आवाहन करना होता है, उन उनके बिना कोई भी पूजा पाठ जो है संपूर्ण नहीं है। ऐसे में आप सभी सबसे पहले गणेश जी की प्रतिमा फोटो विराजमान करें। और कोई भी पूजा पाठ होती है ना, तो हमारा जो दीपक होता है उसमें जो है हमारी पूजा पाठ वह साक्षी स्वरूप में माने जाते हैं। तो सबसे पहले दीपक प्रज्वलित करें, चाहे तो अखंड दीप प्रज्वलित करें, चाहे तो सामान्य सरल दीपक प्रज्वलित करें।
इसके अलावा आपको कम से कम पाँच दीपक इस दिन ज़रूर से लगाने हैं, जो वीडियो में बताऊँगी, समझाऊँगी कब कहाँ पर जलाने हैं। तो वीडियो में ध्यान से संपूर्ण रूप से बने रहें। सबसे पहले हम जो है सभी देवी देवताओं का पूजन कर लेंगे, जिसमें से गणेश जी की हमने पूजा कर ली। उसके बाद जो है श्री रामचंद्र जी की प्रतिमा फोटो है तो उसमें और हनुमान जी और सभी जो राम दरबार है उन पर रोली, चंदन, मोली, अक्षत समर्पित हम सभी करेंगे। साथ ही दीपक जो कि प्रमुख रूप से विराजमान होते हैं, हमारे सभी देवी देवता इस पर वास करते हैं। ऐसी मान्यता है कि दीपक में भी हम सभी को रोली, चंदन, मोली, अक्षत जरूर से समर्पित करना है। इसके बाद जो राम दरबार हमारे लिए निमंत्रण पत्र आया है, स्वयं साक्षात श्री रामचंद्र जी ने हमें दिया है। उसकी जो प्रतिमा फोटो है या किसी भी स्वरूप में राम दरबार का पूजन के साथ साथ हम सभी जो है, जो श्री रामचंद्र जी का सुंदर भव्य मंदिर बन रहा है उसकी प्राण प्रतिष्ठा है, तो घर पर भी अगर उसकी भी आप कोई प्रतिलिपि निकलवा कर लेकर आना चाहते हैं तो वह ठीक है, नहीं तो निमंत्रण पत्र जो आया है उसमें फोटो अंकित है, उसमें भी रोली चंदन मोली समर्पित कर लेंगे। श्री रामचंद्र जी को यज्ञोपवीत स्वरूप में अगर आपकी इच्छा है, अपनी सामर्थ्य है, तो आप सभी यज्ञोपवीत अर्थात जनेऊ भी समर्पित करें, यह भी बहुत शुभ माना जाता है। और आपकी इच्छा सामर्थ्य अनुसार आप इसे भव्य सुंदर स्वरूप में बहुत प्रेम पूर्वक इत्र इत्यादि समर्पित करना चाहते हैं, बहुत भव्य तरीके से पूजन करना चाहते हैं तो वह भी कर लीजिए। अभी घर पर जो विराजमान चीज़ें थी वही मैंने आप सभी को दिखाया है, बताने का प्रयास किया है। पुष्प की माला आप सभी समर्पित करें, जो आपके पास है, जिस स्वरूप में है, आप पुष्प समर्पित कर सकते हैं। सामान्य सरल तरीके से पुष्प इत्यादि समर्पित करें, प्रभु मंत्रों का जाप करें। इसके साथ ही जय श्री राम के नारे लगा सकते हैं, जो है मंत्र का ध्यान कर सकते हैं, जो साधारण सरल से मंत्र हैं उनका स्मरण करें, हनुमान जी महाराज का स्मरण करें, उनके मंत्रों का जाप करें और संपूर्ण पूजा आराधना करने का प्रयत्न करें। आप सभी जो है जैसा कि देख पा रहे होंगे, आप सभी को वस्त्र रूपी आप पीले पीताम्बर रंग के या लाल पीताम्बर जो भी आपके पास है पीले रंग के, आप जो है दान करने के लिए श्री रामचंद्र जी के लिए वस्त्र स्वरूप में भी ला सकते हैं। मौसमी फल, मिठाई, जैसा कि इस दिन कहा है कि आप सुंदर भाव से घर में खीर बनाएं, मिठाई का भोग भगवान जी को लगाएं और सुंदर भाव से दिवाली है इस भाव से मिठाई का वितरण करें। तो ऐसी स्थिति में आप सभी को भगवान जी को जो है भोग लगाना है, उसके बाद मिठाई बांटनी है। मौसमी फल इत्यादि का भी भगवान जी को भोग लगाएं। साथ के साथ आप सभी एक जल पात्र भी भगवान जी जल ग्रहण करेंगे तो इस भावना से आपको रखना है। अब आप सभी जो है अगर घी का दीपक लगा रहे हैं तो भगवान जी के दाहिने हाथ की तरफ घी का दीपक लगेगा। अगर आप सभी अखंड दीप जो है तेल का लगा रहे हैं, तिल्ली के तेल का या कोई अन्य तेल का, तो आप सभी भगवान जी के बाएं हाथ की तरफ लगाएंगे। घी का दीपक भगवान जी के दाएं तरफ लगता है और जो तेल का दीपक होता है वह जो है बाएं तरफ और घी का दीपक दाहिनी ओर लगता है। इस बात का ध्यान रखते हुए पूजा करें। साथ के साथ आप सभी यह अखंड दीप, जैसे मैंने कहा, सुबह ब्रह्म मुहूर्त में पूजा करें।
तो पूरे दिन और रात्रि जलता रहे तो अत्यधिक शुभ है, नहीं तो शाम के समय जलाकर पूरी रात्रि भी आप जला सकते हैं, इच्छा आपकी है। अखंड दीप में आप चाहें तो तेल भरें, चाहे तो घी भरें, नहीं तो दीपक आप सामान्य सरल तरीके से प्रभु के सामने भी विराजमान कर सकते हैं। घर में इस दिन अखंड दीपक लगाना सब कामनाओं की सिद्धि के लिए सहायक माना जाता है। मैंने सबसे पहले दीपक लगा लिया है क्योंकि यह पूजा पाठ का साक्षी होता है। तो इस तरह से आप अखंड ज्योत इस दिन लगाएं और उस जो है राम ज्योति के नीचे आप चावल का आसन दे, कोई प्लेट इत्यादि रखते हैं तो ज़्यादा शुभ है। बहुत सुंदर तरीके से इससे भगवान जी प्रसन्न होते हैं। साथ के साथ आप सभी पांच दीपक दिवाली के भाव से इस दिन लगाएं। सबसे पहले गोल बाती का घी का दीपक मैंने लगाए हैं, मिट्टी के लिए हैं, आप आटे के भी बना सकते हैं। इनमें रोली चंदन मोले अक्षत समर्पित करेंगे। साथ के साथ इन्हीं पांच दीपकों से भगवान जी की अंत में आरती करेंगे। आरती करने के बाद एक दीपक जो है आप सभी सबसे पहले इसी स्थान पर, पूजा के स्थान पर ही रखेंगे। आप सभी भव्य सुंदर तरीके से जितना संभव हो इस दिन प्रभु की आराधना, नाम मंत्र का जाप करें, सुंदर भजन का आयोजन करवाएं, अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार विशेष करने का प्रयत्न करें। जो भगवान जी के लिए वस्त्र लाए हैं उसे आप दान में दे सकते हैं या भगवान जी की प्रतिमा फोटो में ही उतार कर आप सभी रख सकते हैं। जो पांच दीपक है, एक अपनी रसोई घर में माँ अन्नपूर्णा के नाम का, एक माँ तुलसी में, एक घर के मुख्य द्वार पर और दूसरा भी घर के दरवाजे पर ही लगाएं। इस तरह से आपको पांच दीपक का दान इस दिन दिवाली के भाव से करना है। आप चाहें तो पांच के अलावा ग्यारह, इक्कीस अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार लगा सकते हैं। इस तरह से सुंदर भाव से आप सभी बहुत प्रेम पूर्वक इस दिन दुर्लभ सहयोग रहे हैं। बहुत सुंदर तरीके से श्री रामचंद्र जी का सुंदर ध्यान, रामधुन गाएं, हनुमान चालीसा का पाठ करें। बहुत शुभ दिन बहुत वर्षों के बाद आया है, कठोर तपस्या के बाद आया है, जिसका साक्षी हम सभी बने हैं। ऐसा दुर्लभ सहयोग हमारे पितरों द्वारा, हमारे पूर्वजों द्वारा कई ऐसे विशेष कार्य किए गए राम मंदिर बनाने के लिए, जो कि अपने आप में अद्भुत है। आज उस सुखद घड़ी को हम सभी अनुभूति कर पा रहे हैं। आप सभी कमेंट्स के द्वारा हर हर महादेव, जय श्री राम, जय हनुमान और जय माता दी लिखना ना भूलें। हर हर महादेव।